वोटिंग लाइन्स हो चुकी है क्लोज। जी हाँ आज कौन घर से बेघर होने वाला है? क्योंकि आज है सलमान खान शूट करने वाले हैं। शूट वो वाला शूट नहीं, शूटिंग करने वाले हैं बिग बॉस के वीकेंड के वार की। और ये पहला वीकेंड का वार रहेगा जिसमें सलमान खान है, मुझे लगता है गुणरत्न सदावर्ते को देखकर खूब हंसने वाले हैं। जी हाँ बंदे ने फुल एंटरटेनमेंट लगा रखा है। कल का पूरा एपिसोड उस बंदे पे था। चलिए, जो वोटिंग लाइन क्लोज होती है तो किसको कितने वोट मिले हैं, सबसे ज़्यादा किसको मिले, सबसे कम किसको मिले और कौन आज घर जा रहा है, चलिए उस पर अपन बात कर लेते हैं। देखो, सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो पहली बार से ही, यानी जैसे ही वोटिंग लाइन ओपन होती है और क्लोज होने तक एक ही बंदा टॉप पे रहा है, वो है करणवीर मेहरा। और ये बंदा मतलब कि लगता है कि सुलझा हुआ इंसान है, बातें भी सुलझी हुई करता है, है ना, और फनी चीज़ें भी करता है, कुछ हँसी मजाक वाली भी करता है, लेकिन भैया समझदार है और विनर बनने के लायक भी है। अब बात आती है कि विवियन ना होता तो शायद इनके चांसेस थे करणवीर मेहरा के, लेकिन कंपटीशन मुझे लगता है इन दोनों में हो सकता है तगड़े वाला। तो अभी करणवीर मेहरा को तगड़ी वोटिंग हुई जिसके चलते वो नंबर वन पे है। नंबर दो पे चाहत पांडे। चाहत पांडे की ऐसी पर्सनैलिटी बन चुकी है जैसे कल का एपिसोड आपने देखा, महानता की मूर्त वो नजर आती हुई नजर आ रही है। मतलब बिग बॉस के घर में ये सब चीज़ें नहीं चलती हैं, ठीक है। और जिस तरह से वो कल रात बोल रही थी कि दोनों को बाहर निकालो और काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो करती है जिससे कि लगता है कि वो फेक है। अब काफ़ी लोगों को ठीक है, उसके पुराने फ़ैन हैं, उनको अच्छी लगती होगी, लेकिन जितना मैं उसको समझ पाया मुझे थोड़ी सी वो फेक सी लगी है, जानबूझ के वो चीज़ें करती है जिससे कि उसे लगे कि भैया ये मैं कंटेंट दे रही हूँ, लेकिन वो समझ आ जाता है कि भैया वो जानबूझ के कर रही है। तो इसलिए चाहत पांडे तो मेरे हिसाब से तो वो ठीक ठाक है, लेकिन अच्छी खासी उसे वोट मिल रही है, कंटेंट दे रही है लड़की, कुछ भी हो। नंबर तीन की बात करें तो अविनाश मिश्रा। अविनाश मिश्रा भी कुछ सुलझी हुई बातें कर जाता है, जैसे कल वो बोल रहा था कि भैया दोनों में से एक आना चाहिए, ठीक है, दोनों का मैं उसके साथ सहमत नहीं हूँ कि दोनों आने चाहिए, दोनों में से कोई एक आ जाए या फिर दोनों रह जाए। तो वो बात भी उसने सुलझी हुई कही थी कि जेल से बाहर जो भी आएगा उनकी गलती है भैया, क्यों महानता दिखाई थी तो क्यों अंदर गए थे। बाद में बिग बॉस ने भी तारीफ की थी। अविनाश मिश्रा नंबर तीन पे है। नंबर चार पे गुणरत्न सदावर्ते हैं। जी हाँ, कल नंबर पाँच पे थे लेकिन नंबर चार पे आ चुके हैं गुणरत्न सदावर्ते। कल रात पूरी रात भैया फुल उनको वोटिंग हुई। क्यों? क्योंकि कल का पूरा एपिसोड गुणरत्न सदावर्ते पे था। भाई साहब सरकार मुझसे डरती है, दाऊद इब्राहिम भी मुझसे डरता है, मैं कैसे जेल में चला जाऊं, मैं अपनी इंसल्ट क्यों करवाऊं। अब काफी लोग बोले कि भैया ये गेम है, गेम में आए ही क्यों हो, लेकिन अगर उनकी द्वारा समझे तो वो बड़ा ही सीरियस मुद्दा लेके इसको चल रहे हैं, है ना। है एंटरटेनमेंट देते हैं लेकिन इस चीज़ को सीरियस मुद्दा लेके चल रहे हैं कि भैया इतने लोग मुझसे डरते हैं, सरकार तक डरती है, अब मैं जेल में जाकर बैठूंगा चाहे वो गेम के लिए हो तो मेरा मजाक नहीं बनेगा कि भैया पाँच दिन से अंदर कैद है, क्योंकि उसे पता है कि भैया पाँच छः दिन तो उनको भी हो चुके हैं अंदर बैठे हुए, मैं भी अंदर बैठा रहूंगा तो मेरा मजाक बनेगा, जेल में नहीं जाएगा अपन।
डाकुओं के खानदान से है, जेल में नहीं जाना। <laughs> तो ये चीज़ है वो करते हुए और अच्छा भी लग रहा है। कंटेंट दे रहे हैं, चाहे लड़ते हैं, चाहे बातें करते हैं, एक्टिंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, कंटेंट वो बंदा दे रहा है और जिसके चलते उसे रात तगड़ी वाली सपोर्टिंग हुई है। पर्सनली मुझे अच्छे लगने लगे हैं, आपको कैसे लग रहे हैं कमेंट बॉक्स में बताएँ। और गाइज मैं एक और चीज़ बता दूं, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि घर से किसे निकाला गया है इंस्टाग्राम पे। तो ये रहा हमारा इंस्टाग्राम, फॉलो कर लेना अभी के अभी, क्योंकि वहाँ पर मैं आपको सबसे पहले अपडेट दे दूंगा। वहाँ पर रील भी बना रहा हूँ लगातार। तो नंबर पाँच की बात करें तो मुस्कान बामने, कल मुस्कान नंबर चार पे आ गई थी, लेकिन भैया यहाँ पर डाकुओं के खानदान से आए गुण रतन ने भैया पूरा मामला ही मुस्कान का खराब कर दिया है। मुस्कान है नंबर पाँच पे चली गई है और वो घर जाती हुई अब नजर आ रही है। अब देखना होगा, मेरे हिसाब से नो एलिमिनेशन रह सकता है, क्योंकि मेकर्स हैं वो एक हफ्ता और रखेंगे, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मुस्कान लग तो नहीं रहा कि कंटेंट देगी, क्योंकि अभी भी वो चुप बैठी है। शायद उसे गेम में आने के लिए एक हफ्ता लग सकता है, लेकिन जितना मैंने उसकी पर्सनैलिटी देखी है वो ज़्यादा बोलने चालने वाली लड़की नहीं है, ज़्यादा लड़ाई झगड़ों में पड़ने वाली लड़की नहीं है। हो सकता है अगले हफ्ते तक उसका एलिमिनेशन भी हो जाए। तो मुस्कान बामने नंबर पाँच पे है, जो कि यहाँ पर कुछ भी नहीं करती हुई नजर आ रही है। आप क्या बोलेंगे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इसके साथ गाइस आप मुझे फॉलो कर ले, सब्सक्राइब कर ले। आपको पता है Bigg Boss 18 की हर एक अपडेट हम लगातार आपको दे रहे हैं, तो इंस्टा पे फॉलो कर लेना है। आपको क्या लगता है कौन आपका फेवरेट है और कौन घर जाएगा, ये भी बता दीजिए।